नमस्कार उमेद्वार्ने घर्वएदोगर्न पाउने समानुपातिक तर्फ महिला उमेद्वार को संख्या 15% प्रतिशक भंदा बढ़ी तीनोटा प्रदेश माँ समानुपातिक निर्बाचन प्रणाली तर्फ को मत्पत ध्वानी संपन्न आगामी निर्वाचन लाइन इस पक्षर भाय रहीत बाता वरणमा संपन्न गराउन नेपाल प्रहरी लेकुने कसर बाकी नराखने प्रधान मंत्री को विश्पास प्रहरी को युबदान को उच्च प्रशंसा विराट नगर को कोसी अस्पताल द्वारा स्वास्थे जन्य फोहर ब्यवस्तापन केंडर संचालन शुरू केंडर संचालन पची फोहर विक्री बाट पनी आमदानी युक्रेन को राज़ानी कियेव मा रूस्टबारा मानव रहीत विमान बाट आक्रमण आक्चना को मित्यू रूसको स्तामना गर्ण फप हत्यार फरूस्वेग्र आवसेक रहेको युक्रेन को खनाई निर्वाचन आचर समहितामा दल हरूले मतदानकू दिन भंदा सत्र दिन अगाडी बाटा मात्रे निर्वाचन प्रचार प्रशार कलागी चुनावी आमसभा रा कोंट सभा गर्न पाउने बेबस्ता गरियेको सा कतिपे जिलामा भने चुनावी सभा सुरू भाई सकेका भनी समाचार आई पछी आवचले आचर समहितामा रहेको उत्त प्राभधान को स्मरण गराएको निर्वाचन आयोग मां कुनई दल्ले चुनावी सभा रा कोंट सभा गरियेको भनी कुनई उजुरी न परेको रा निर्वाचन आचर समहितामा मतदान को दिन भंधा सत्र दिन अगी बाट मा त्रेचुनावी सभागर्न पाउने बेबस्ता रहेको आयोक का प्रवक्ता साली ग्राम सर्मा पोडेले जानकारी तीनुभाई एसे वीच को अबदी सम्म ताम ज्याम नगरी 25 चना समलेर उमेद्वार ले मतदाता को घर दयलो मा प्रचार प्रसार का लागी जाना पाउने छन निर्बाचन लाईब हड कीलो नबनाउन र मर्यादी त्रूप मा प्रचार प्रसार गराउना आयोगले राजनेतिक दलको छलफल्का अधारमा निर्बाचन आचार समीता 2009 निसिमा एसतो बेबस्ता गरियेको आयोगले चना आयेको छा एस्ते निर्वाचन आचार समिता कडाई का साथ पालाना गराउना आचार समिता अनुगमन अधिकरित हरूलाई निर्देशन समित दिये कोछा संचार तथा सुचना प्रविदी मंत्रालाई का सचीब बैकुन्च अर्याले मातहत का संचार माध्यम हरूलाई राजनतिक पूर्वाग्रह बिना संतुलीद भैरा समाचार प्रकासन तथा प्रसारन गर्न निर्देशन दिनुभाई कोछा आज मंत्रालाईले आईजुना गरेको निर्वाचन आचार समिता सम्मन्दी छल फलकारिक्रमा सचीब अर्याले निर्वाचन लाई प्रभावित पार्णी करी कुनेई पनी कारिया नगर्न सरकारी संचार माध्यम हरूलाई निर्देशन दिनुभाई को प्रणी कारिया निर्वाचन लो फार्यन करीक्रमा सचीब अर्याली मातहत रहेका संचार माध्यम का प्रतिनी दी हरूले आफना कारूले मा निर्बाचन आचर सम्हिता उल्लंगन गने किसिम का कारियलाई निगरानी राखे को बताऊन भाय। निर्बाचन आचर सम्हिता उल्लंगन गरने करीब देर दर्जन बेक्तिलाई निर्बाचन आयोगले स्पस्टि करन सोदेको छा। एसरी आचर सम्हिता उल्लंगन गरेमा संगिय मंत्री दलका प्रमुगतेखी सिक्षक सम्हा रहे काछन। एक्रिबाच। आयोगले मंत्री चोधरी लाई इसपस्टि करन सोदेको हो। प्रदान ध्यापक्तिवारीले आपनों फेस्बुक पेज मार्फत चुनाबी प्रचार प्रशार सामागरी राखेको भन्दै आयोगले इसपस्टि करन सोदेको हो। आयोगले असोज बार गते देखी सुरुभाईको नेरवाचन आचार सम्हेता उलंगन गरीको भन्दै हाल सम्म करिब डेड दर्जनला इसपस्टि करन सोदेको छ। पहिलो चरण मा इसपस्टि करन मात्र सोदेक भन्दै आयोगले इसपस्टि करन चित नबुजे कारवाईका लागी सिफारिस करीने बतानु भयो। आचार सम्हेता को उलंगन गरने वेक्ति तथा राजने तिक दल वा सारवजन इक संस्टालाई इसपस्टि करन सोदने तथा विबागे कारवाईका लागी सिफारिस गरने वेवस्था गरियेको छ। क्यामरामा असुक कुमार बसनेत का साथ सलुजा दहाल काठबंडू। जिल्ला का सबे निर्वाचन क्षत्रमा मत पत्रड हुआनी संपन्नभाई सके कुषा। भाधर्फ समानोपातिक उमेद्वार को कुल संख्या 2402 श। इसमा महिला उमेद्वार को संख्या 1313 श। भने पूरुष उमेद्वार को संख्या 1099 श। निर्वाचन आयोगले सार्वजनिक गरेकु तथ्यांक अनुशार प्रदेश सभातर्फ महिला समानुपातिक उमेदवार को संख्या 2426 रहेकुश तीन वटा प्रदेश मा समानुपातिक तर्फ़कु मत पत्रकु ढूआनी कारी और संपन्न गरेकु आयोगले जनायकुश प्रत्यक्ष तर्फ़ चार करोड मत पत्र कातिक 27 कते सम्मा छपाई संपर्ण गरी जिल्ला पठाई शागने आयोगले जनायकुश आयोगले समानुपातिक तर्फ़ हमिले यस अगी कुश मा चार मा जानकारी देजस्ते प्रदेश नमबर एक मधेश्र बागमंती मा पठाई सके कुश अब विज्यापन को पालो उच्चा सोंच को निर्मा और सगर माथा सिमेंट जूनी जूनी लाइए अब तिर्चालिस रा तिरपन्ना ग्रेट साहिट फॉंक्शी सिमेंट माम, सानी फ्रेश तियो चीर परची टॉयलेट क्लीनर भंदा डेड़ गुणा ज्यादा स्ट्रॉंग चाल ओरा, मले तो तिस्तो लाग देना यो हेर नोस टॉयलेट मा जमेको पहलो दाग अब हेरों गुणले घरे हटाउंदो रहेचा एक तंप क्लीर अनि मेरे सबें डाउट्स पनी देड़ गुणा स्ट्रॉंग मतलब उत्क्रिष्ट सफा ज्यादा चमा क्यारंची जन्त्थी सानी फ्रेश ज्यादा स्ट्रॉंग ज्यादा सफा थोडे मात शर्णा किज़गा ममीले सबले पालक पने दिनु बायव अफ़ले जी कम खानू पालक पने कम खानू बायव पेनी कल्शिम रायरं का बादे बानूनझा हमरा हर्लिक्स बाट़ एक कप हर्लिक्स माँचा आयन जस्टे पालक मा, विदिमन C जस्टे औरंज मा, रो क्याल्शम जस्टे दूद मा, औरलिक्स, पुड़ा फिनिस्ट कनूस, फ्युचूरा फ्राइंग पैन, पुर्फेक्ट चिकन कटलिट्स at home, वाँव, हेवी गेज फ्राइंग पैन, फ्युचूरा एक लाट पुरस्कार पनी दिएंचा, शक्ति शाली होंख्षी सिमेंट, अब तिरचालिस रहतिरपन्ना ग्रेट सहीथ, होंख्षी सिमेंट, KNP Nirolag, पर्वसंगे रंगमा दंगा, पर्वसंगे रंगमा दंगा, चार बार को यो उमंगमा, KNP Nirolag को सेलेक्टेट पेंठारु को, हरेक पचातर हजार को खरीदमा पाउनो होस, श्योर शॉर्शाट ट्रावल बैग, साथ है लोकी ड्रा मार्फद जितनो होस, स्मार्ट वाचेज रा, बंपर मारू 5 लाग बराबर को सून, KNP Nirolag, परवसंगे रंगमदंगा, बंपर मारू 5 लाग को सून संगा, आज़ केरफू, भोली कलरफूल, बीट सेंसिटिविटी फास्ट, विद सेंसोदाइन रापिड रलीव, वर्क्स इं 60 सेंग्स, फ्यूचूरा सॉस पैन, पर्फिक ट्माटो सूप, फ्यूचूरा सॉस पैन, हेवी गेज, वर्क्स अन गास अन इंडुक्शन, सर्वोत्तम सिमेंट, सर्वोत्तम मजबुथी, बिस्राम पची बाग की समाचा, नेपाली कॉंग्रेसले आसनन निर्पार्चन पची बनने सरकार ले, आर्थिक विकासमा महत्तो दिनुपर्णी बताएको स, पाठीकारले सानेपामा आजब पत्रकार समिलन करन हुदे, पाठी प्रभक्ता डॉक्र प्रकासरन महतली, कॉंग्रेसले जयली पनी आर्थिक सम्रिद्धिक लागी, काम गर्दे आयको बताऊन भाई, प्रभक्ता डॉक्र महतली सबई बर्ग समोहर श्यत्रलाई समिटी सम्रिद्धिक लाब बाटा कोही पनी बंचित नहुने अधोर्ट पाठीको रहेको बताऊन भाई, सरकारले देश वित्रे रोजगारी स्रुजना गरे रा, बाईदेशिक रोजगारी मा जाने युवालाई नेपाल में रोखने गरी योजना लियाईने पनी बताऊन भाई, आमरो गोषना पत्र, खाली नारा को लाई नारा नभाईर, जुनकुर आमी कारवनेन गर्नाश। यथार्त पर, आमरो साधन स्रुथ को बिकाश संग्शंगनी, आमरो चैनी यो बिकाश को संभावना अरुजें बढ़नी हूँ, तेसकान कसरी आमी साधन स्रुथ लाईचे, परिचालित गर्चू, कसरी फुझी निर्माण गर्चू, और तो फुझी निर्माण संग्शंगें, कुन-कुन प्राथ्मिक्ताको चैत्रमाचे आमी लगानी गर्चू, और तो लगानी केगो लागी अन्दा, खेरी आम नागर प्रबक्ता दक्रमाहत ले बतावन भाय प्रदानमंद्री शेर्बहादूर देवबाले आगामी प्रतिनिदी सभार प्रदेश सभा सदर्श्या निर्वाचनलाई निस्पक्षया सोतंत्र और भैरहित बाता ब्रणमा संपन गरावन नेपाल प्रहरी ले कुणे कसर बाकी नराखने विश्वास बेक्त गर्न भाय नेपाल प्रहरी का सभई कर्मचारी को ब्रति विकास लाई समय अनुकुल सुधार गरी सक्षम प्रहरी संगतन निर्माणमा सभई को ध्यान जानु पर निमापनी वहले जोड दिनु भाय वहले आवसक योजना बनावन ग्रिह मंत्रालाई लाई निर्दे संपनी दिरुपाय ग्रिह मंत्री बालकिष्णा खाडले आपराधिक गतिविदी मा नया आयम थप्येको रापराधिक गतिविदी मा प्रविदी को प्रयोगले शुरक्षा चनोवती थपेको उल्ले करनु हुदे प्रहरी कर्मसारी परिवार को जिवन यापन सहज बनावन प्रहरी जबान तथा जुनियर अधिकरित को मनुबल बढ़ावन बृत्ति विकास मा सरकारले महत्तु पुण निर्णे गरे को जानका डितिन भाय आंप सरकारलें प्रहरी मारै यह स्यान था दिकितर जवाना कुष्चाश्च गला गीलुकर जुनिर हलडार यह सीट है कि शीलें ऊही है एक का पटल को बिर्धिकरे रहा बृदिविगाे डिबिदिगाश मारी फटलृони प्रहरी को बिश्व सनियता बढ़े को बताउं भाय पाटा उत्मन्न होने खराबी लाई समय में निरुपन गरी राष्टे शुरच्या सुधियर गरने आवसेक्ता मसर्च करी लामो समय देखो निरंतर पर्तिफल स्वरुप कोरियन गौब्मेंट को सहयग मां कोई का को प्रोजेक्ट मां साइबर वियुरो को निरुबान कारेले शुरू आतले नेपाल प्रहरी को संस्तागत विकास रा छमता आभी विर्दी होने मां आमीले विश्वास लेगा छों। निधन को सोक्मा भुली मंगल वारत देश्वर सार्वजनिक विदादीने नियोणय भायको ग्रिह मंत्रालाय का प्रवक्ता फडिनर मडी पोखरेले जानकारी देनुआए कुशा। बिराटनार को कोशी अस्पताल मां जोखिम युक्ता फोरला व्यवस्ताबन गरना एकिकरिद अटो क्लेब मेशिन संचालन मां लेईए कुशा। चाइना एड को सयग मां UNDP लेज उपलवदगराय को सो मेशिलने एक पटक मां 45 किलो जोखिम युक्ता फोरलाय निर्मली करन घरने प्रसासन अधिकरिद बालकिष्ण गुरूंग लेज जान काये दिन भाया है। करेल एक कोर्ड उन्चास लाखरया पन्ने सो मेशिलने दिनको दुई पटक जोखिम युक्ता फोरलाय निर्मली करन घरन घरने प्रसासन अधिकरिद गुरूंग लेज बतावनु भाया। बॉट कि अस्पाल जन्य फोर अतीने जोखिम युक्ता हुने वैकाले अस्पाल को फोरलाय सुरत मैं भेवस्थापन करना कोसी अस्पालमा स्वास्थ जन्य फोर ब्युक्तापन केंद्र संचालन मा ल्याईएको हो। UNDP को करीब 4 गोड को सवयग मां संचालर मां लियाएको 100 केंद्र मां अस्पतल का फोर अरु लाए जोखी म्युकत्रा साधर्न फोर का रुप मां छुट्य हुना प्रतेक वाड मां छुटा-छुटे बॉकेट अरु राखने गरियेको छा एसरी छुट्याएको जोखी म्युकत्रा फोर लाए एकी क्रित अटोकले मेशिन मां राखेर निर्माली करन गरे पची सामन्य फोर का रुप मां फ्याक न सकीने कोशी अस्पतल का निमीत मेडिकल सुपरिटेनेट डाक्टर लश्मिनारन यादबले जानकारी दिन भाया वाले स्वास्ते जन्ने फोर ब्यवस्ताप्रिन केंद्र संचालन गरिये पची फोर बेचेरा आमधानी समेत हुन थालेको बता अनुबाया चाइना एड को स्वाग मां UNDP ले कोशी अस्पतल का साथे बिरकंज को नारेनी अस्पतल रा तुलसी पिरुको रात्ती अस्पताल मां स्वास्ते जन्ने फोर ब्यवस्ताप्रिन केंद्र संचालन मां स्वाग गरिये खुछा मुन मानंदर निपाल चेलिवीजन प्रदेश नमरेग बिराटनगर फेरी विज्यापन को पालो विस्वाम पची बाकी समाचा चार पर्ब हरु नजीकी देज जादा मधेश प्रदेश को राजदानी जनकपूर धाम मां जहाडू कुछो बेबसाई फस्ताउदे कोई कोछ हिंदु धर्मा अवलंबी हरुको महान पर्ब सुभ दिपावलीमा पुरान जहाडू कुछो फालेरा नया जहाडू कुछो हरु घर भित्रयाउने धार्मिक परमपरा रहेको कारण तीहार को बेला यू बेबसाई फस्ताईको बेबसाई हरुको भनाई छा अमलीशो सोदेश्मे उत्पादन हुने भाईकाले सिंदुली रामेचाप मक्वानपूल चीतवन लगायत जिला हरु बाटा आपूरती गरेरा कुछो बनावन सहज भाईका कारण सहज भाईको बेबसाई हरुले बताएका छल बहारत बार्ट दक्ष्य कालीगर्ड लैर यो बेबसाई गर्णूपने बादेता भने अजही पनी रहे को पाई ये कोछ कृष्य यांत्री की करणको पहुष्ट विस्तार बढ़न थाले पछी जापा का किसान हरुले खेत का गरा सुधहारलाई जोट दीन थाली काछन पहिले-पहिले ससान खेतका गरामा खेति-गरने कीसान ले मेशन के करण छुल्ठुला गरा निर्मार गरी पची उत्पादन समेत ब्रिद्धी हुना थाले को सा एक रिपर्च। छुल्ठुला गरा निर्मार गरी पची उत्पादन समेत ब्रिद्धी हुना थाले को सा एक रिपर्च। छुल्ठुला गरी पची उत्पादन समेत ब्रिद्धी हुना थाले को सा एक रिपर्च। पची उत्पादन समेत ब्रिद्धी हुना थाले को सा एक रिपर्च। पची उत्पादन समेत ब्रिद्धी हुना थाले को सा एक रिपर्च। पुष्टी भायको स्वास्ते मंत्रालेले जनायक। एसे वेज तनहों मां 138 जनामां डेंगु को संक्रमन देखियेक। साउन इता 530 जनाको परिक्षन गर्दा ती वेक्तेहरु मां डेंगु संक्रमन देखियेक। स्वास्ते कारले तनहों का अनुसार डेंगु को संक्रमन जिल्ला का मुख्य सहर मां बढ़ीछा। कुल संक्रमित मध्य दमोली अस्पताल मां मात्रे चार से संताउन जनाको डेंगु परिक्षन गर्दा एक से पास जनामां संक्रमन देखियेक। दमोली अस्पताल का मेडिकल सुपरेटेंडेंट दिबस धकार ले बतानु है। समानुपातिक तरफा महिलाव में दोवार को संख्या पस्पर्ण प्रतिशत भंदा बढ़ी तिनोटा प्रदेश मा समानुपातिक निरुबाचन प्रणाली तरफा को मत पत्रध्वानी। पागामी निरुबाचन लाइनी स्पक्षर वहर हैत संपन्नगराउन निपाल प्रहरी ले कुने कसर बांकी नराखने प्रधान मंत्री को विश्वास प्रहरी को योगदान को उच्च प्रसंशा। विराटनगर को कुश्य स्वताल दुवारा स्वास्थे जन्य फोहर वेवस्थापन केंद्र संचालन शुरू केंद्र संचालन पसी फोहर विक्री बाट पनी आमदारी। योग्रेन को राजदानी कियव मा रूस द्वारा मानव्रहिद विमानववाट आक्रम और आर्ष्चना को मुरित्यू रूस को सामनागर्न थप हत्यार आवश्यक्रह के योग्रेन को भनाई। राएक साथोटा सोन पदक को छिनू फानो होदा चोवाली सोन सहित डिपाली सिनाको अगरता कायमें खेलाडी मैत्री बिवस्थापन नभायक भन्दै खेलाडी को गुनाशू। रुकुम पुरवका इस्थानिय बासिंदाहरू हीजो आज पाहा स्टिकार गरन बेशत बने काचन। लामचो आकर मा बनाईयेको रहिथाने भासामा तुम हनी ने निगाला को डड़ुवालाई उनिहरूले खोलामा राकिरा पाहा स्टिकार गरनी करे काचन। असोज महिना लाई पाहा स्विकार का लागी उत्त महिना को रुपमा लिने करीं छा। असोज महिना लिने करीं छा। युटा विदेश को खबर सा रूसले आजब विहाना उक्राइन को राजधानी कीव मा जो नर्थाद मानव रहेते बिमान वाटा आक्रमन गरेकुषा। अक्रमन मा आठ्चना मारिये को बीबिसी ले जनाया कुषा। युटा विदेश मान ड्रोन राक्रमन शुरू गरेरा उक्रेनी हरोलाई तोड़ना नसकने उक्रेन का राश्ट्रापती रादे मेर जलोनेश को ले बतावन भाया कुषा। फिर युटा ब्रेक को पालू। अब आर्थिक समाचार को पालू। यो बर्षको तिहार को फुलको कारोबार बढ़ने भाया कुषा। यो बर्षको लागी तिहार मां 13 करोड पचास लाग रुपया बराबर को तिहास लाग हंदा बढ़ी फुलको माला खपत हुने भायको छा। बजार को माग अनुसार सोदेशी तथा बीदेशी गरी तिहाईस लाग बीस हजार फुल माला खपत हुने फ्लोरी कल्चर एसोसेशन नेपाल ले जनायको छा। अगिलो बर्ष अठार लाग पन्र हजार माला को खपत भायको थियो। आंतरिक उत्पादन ले तिहार मां बजार को माग लाए धान्न न सकनी हुदा 3 लाग फुल भारत बाट आयात गरीएको छा। यो बर्ष नेपाल मां 7 लाग फुल उत्पादन भायको छा। तर बजार को माग 24 लाख रहेको छा। नेपाल को उत्पादनले बजार को माग नपुगने भईकाले हर एक बर्च तिहार मां दस तेखी पंद्र प्रतिशत सय पत्री फुल को माला भारत बाटा आयात हुने गरेको छो. एदबी नेपाल 90 प्रतिशत फुल उत्पादनमा आत्मा निर्वर्च यो बर्च 20 लाख सय पत्री, 3 लाख महमाली तथा 20,000 गदावरी फुल को खपत हुने एसो सेशन को भानाई छा. फुल ले गर्दा हैरी मातरे आमी 19 पर्षेंट आयात्मा निर्वर्च रण परेया सु, वहिने वने करिब गरेया आमी जे आत्मा निर्वर्च यो बर्च तिहर मां सय पत्री माला को थोक मुले नवढ़ने एसो सेशन ले जनायको छा. गतबर्च एक मीटर सयपत्री माला को किसान मुले 55 रूपया तोकेको थियो. यो बर्ष पनी सोही मुल्ले कायं हुने एसो सेशन ले जनायको छा. तरह मखमली माला को थोक मुल्ले भनी 5 रुपाया बढ़ेर 40 रुपाया पुगे को छो, गतबर्ष 25 रुपाया थियो गोदावरी फुलको माला पनी प्रती गोटा 400 रुपाया पुगे को छो, गतबर्ष यो माला प्रती गोटा 350 रुपाया थियो सईपत्री फुलको माला ग्रामनिक चेत्रमा सत प्रतिसत आंतरिक उत्पादनने धानने गरिये को छा भनी सहरी चेत्रमा 25 प्रतिसत आंतरिक तथा 15 प्रतिसत आयतले पुरागर्नी गरिये को छा एसे गरी तीहार को आउसर मा एसोसेशन ले 15 गदावरी फुल को प्रतियोगी तात्मक प्रदसनी आयो जना गरने भायको छा रोपेर फुल गदावरी सजाओं घर आगन ओरी परी भन्ने नारका साथ कार्तिक तीन गते देही छ गते समा प्रदसनी गरीने आयो जकले जान करे देगो छा क्यामेर आमा प्रदुन्न ढूंगेल का साथ पौन बर्चा साहा नेपाल टेलिविजन कार्ट मांडव तीहार लक्षित बजार सहज रसुफत बनाई दिन उपभगताले मांग करे का छन तीहार को समयमा प्रयोगुने मिठाई भाई मसला लगायत का बस्तुक गुनस्तर तथा मुल्य सहज बनाई दिन उपभगता हरुले मांग करे का हुन तीहार मां प्रयोग हुने दुग्द जन्नेपदार्थ मिठाई गुथपाक लगायत का खाद्दे समागरी में बड़ी मात्रा मां मिठाउट हुने गरे को आम उपभगता को उगुनासो चा एसे गरी ताचु भाईलाई दिने भाई मसला को मुल्य समेत मनपरिलीने गरे को भनाई उपभगता को उछा बेवसाईले चार परवको मौका छोपी मिठाई लगायत अन्ने बस्तु मा मिठाउट बड़ी मुल्यर कम तौल राखने गरे पनी सरकारी निकाईले भने इस तरप धिहन न दियेको आरब उपभगता को उछा मिठा है न दुवागता है न दौल्य सरकाईलहा रहरा नम भाष भाष, सेहुल इताह रमा, अली रामा रमा राम्ता है, आप जो अधिए बड़ी मौनाघ भाष अन्ने न दौल्टी है न दॉपभगता है, आप लिए सब्साईल महां निकाईला ट्याए मारी को आईले न द चार बार को बिलामा मात्र मौशमी अनुगमनलाई मात्र ध्यांदिने गरे को आरोब लागने गरे का सरकारी निकाय हरू भने बार को बिलामा अनुगमनलाई मात्र मौशमी अनुगमनलाई मात का. अब खेलकुत समाचार को पालो पुखरामा जारी नौबों राष्ट्रोय खेलकुत प्रतोय गितामा राष्ट्रोय खिर्तिमान सहित विबिर्ण सोर्ण का लागी प्रतेश्फर्दाहरू संपर्ण भयका आछन जहां थप चार टुलीली सोर्ण जीतिकुछ पाउडी तर्फ शात ओटा राष्ट्रोय खिर्त किर्दिमान आजेवाने कुछा दुर्गा वहादुरले निर्धारी दुरी आठ मिनेट पसपन दसमलाब एक नव सेकेंड मा पूरा गरे। आर्मी की जयरानी थारूले राष्ट्रोय किर्दिमान साइद दोस्त्रो सोन पदक जीते कीछिन। एसे गरी 110 मिटर हर्डल्स पुरूसमा आर्मी का जिबन चोधरीले पंद्र दसमलाब सुन्ने तिन सेकेंड मा दुरी पूरा गर्दै सोन पदक जीते काशन। एतलेटिक्स काई डिसकस थो पुरूसमा आर्मी का चित्र वहादर ओलीले सोन पदक जीते का चन्वने महिला डिसकस थो मा लुमिनी प्रदेस की संगीता अधिकारीले सोन जीतन सफल भाईन। एसे गरी टेबल टेनिस तरफ नेपाल पुलिस क्लोव का बिनेश खनियाले एकलाई तीन सोन पदक जीते का शन। और हांत केसर सिम्हालाई पांत सेट को रोमान चा खेलमा हरायर इतिहांस बनाई अम्री चंग और हांत 12-10, 11-8, 12-10, 9-11 रा 11-8 लेट पराजित बायका हुन महिला क्रिकेटको बादिगा लागी दुई बिभागी ये ट्वरी एपी अफ क्लब रा नेपाल पुलिस बीच प्रतिस वर्दा उनेबायकुछ पोखरा रंग सालामा सोंबार वएको फाइनल खेलमा बीजाई हुदै एपी अफ रा पुलिस फाइनल मा पुगे पोहिलोर सेमी फाइनल खेलमा लुम्मिनी प्रदेस लाई उनान सत्तरी रंले पराजित गर्द एपी अफ फाइनल मा पुगे को हो वने दोस्तरो सेमी फाइनल मा बागमती प्रदेस लाई 36 रंले हराउदे पुलिस ले उपादी यात्रा तयव गरे को हो सौफ्क टेनिस को पुरुष एकल मा प्रदेस एक का एकेस योंजनले सोनपधक जिते का छन वने महिला तरफ़ एपिएफ की संब्रिधी महरजनले सोनपधक जितना सफल भाईन टेनिस तरफ़ा वने आर्मी रगंडकी प्रदेस फाइनेल मा पुगे का छन सोंबार नई 22 खेल विधा अंतर्गत का इस परदाहरू संपन्नबाय काशन खेलकुद बिवरो नेपाल टेरी विजन समाचार पोखरा गंडगी प्रदेश को राज़धानी पोखरामा राश्च्टो खेलूद सव नवव राश्च्टो खेलकुद प्रतियोगीता भायरायगो छन प्रतियोगीतामा देश भरबाट जंड़ाई 7,000 खेलाडी सहाभागी छन सहब्भागे हुन्ना पुगे का खेलाडी हरुले खेल रा खेलाडी मैंत्रे बेवस्थापन नौ भायक भन्दै गुनासो गरेकाशन पोहरा मा वईरेको यो नबव राश्ट्रे खेलकुद प्रत्यो गीतालाई रास्ट्रे उत्षपका रूपमा संपन्नगर्न आयजा खरू लागी रहंदा खेलाडी हरुले बने उनि हर को भेवस्थापन र समग्र खेलाडी हरुकाई बेवस थापनमा कमजोरी भायको भंदै आलो चना गरेकाशन। खेलाडी हरुले चनोड प्रक्रिया देखीने मुख्या आय जना इस्तल पोखरा रंगसाला सम्मा आयरा प्रतियोगीता खेली रहादा समेत उही समस्या को पुनरा बृत्ति भायको भंदै दुखे सो बेक्त गरेकाशन। राश्वे खेल उत्सब को रुपमा हुँदै गरेको प्रतियोगीता मा सहभागी हुना आउदा पनी खाना बसना अनी खेल का लागी आवस्चेक सामगरी हरु खेल सुरु हुना लागदे पनी न पाउनू दुखा को कुरा बायको खेलाडी हरुले बताया सन। पाइटो ओनी मननला अनी बाईरे बन सुतना सक्चो मामीली तर गुम्ना कईनन तामी बने पच्छी परफोमेंस बेश दीन अगलागी एक दीन लेए पन देरे फरक पार्शा ते बिर बसने ठाउं उरुमा ओट लारुमा आई पाई ता चाहिए देना दुखा को खेलाडी ह संख्या काम होदा बिना चनोट ने मुख्य प्रतोगीता ख्यान आउन परेको प्रसक्षक ना होदा शिकन न पायको आफने मिहना र प्रयासमा पदक जीते को बताउनी खेलाडी को संख्या पनी ठूलो छा खाना बनी मिंदाना टाइम टेबल मिंदाना चेनिंग अरू मेडल होदा आवा सोजने साखिना यो ताली चाहिए आवा आफनी मेनेदली बनी आई आले बनी होदा निवनतम खेलाडी संख्या नपोगेर पुर्ब निर्धारित मद्दे कतल पयो खेल अंतीम समय मा इस्ताग बनाई छारू शिमित श्रोत र साधन का बीच नियमित अव्यास मा जुटना र तेसको बेवस्थापन गरना संबब नवाय पनी राष्ट्ये खेलकुद जस्तो राष्ट्ये गोरव को प्रत्योगिता आव जना होदा खेल प्र खेलाडी मा होने लगानी बड़ावने बेव जे जदी समस्या खेलाडी होले देखाय का शन ती समस्या हरको बेवस्थापन गर्दे जानी होवने आगामी दिन मा इसता राष्ट्ये खेलकुद प्रत्योगिता हरू को महत्तो बन्डे चार यो स्नाचिके राष्ट्ये उत्सवपको रुपा रहने खेलाडी हरको नेपाल टेलिवीजन समाचार पोखरा नवव राष्ट्ये खेलकुद प्रत्योगिता अंतर्गत आजा 30 भंदा बड़ी पदक को छिनो फानो भाई को सा पदक तालिकामा राष्ट्ये खेलकुद को चोंथो दिन विभागिया टोलीले बर्चसो जमायो आर्मीले दुरी बड़ाउंदा पोलिस र एपिएफ उतकुष्ट तीन मा उकलीना सफल भाई को सा डवव राष्ट्ये खेलकुद प्रत्योगिता अंतर्गत महिला फुटबल मा बिवागे टोली एपिएफ र प्रदेश गोल अंतरले पराजित करियो एपिएफ को जितमा वन्जना तरजीर अनिता केसीले शमान दुई-दुई गोल करे तिस्ते ही करणाली प्रदेश लाई चाओ सुन्य गोल अंतरले पराजित कर देई प्रदेश नमर एक बिजएब है को सा उता मैगदी माजारी महिला वलीवल तरफ क्वाटर फाइनल का खेल हरू सुम्बार बाटा सक्की एका सन बिवा के टोली नेपाल पुलिस क्लाव सेमी फाइनल मा प्रविस करे को सा अरको बिवा के टोली त्रीवन आर्मी लाई तीम-दुई को सेट मा पराजित कर देए पुलिस सेमी फाइनल मा प्रविस करे को हो तसते एपी अफ कलाव ले लुमिनी प्रदेश लाई तीम-एक को सेट मा हरूंदे बिजए बने को सा सोम्बाने भायको अंतीम खिल मा गंडगी प्रदेश ले प्रदेश नमर एक लाई सोजो सिट मा परासित गरियो येसे बीच ITF तेक्वान दो तर्फ गंडगी प्रदेश रबागमती प्रदेश ले दुई-दुई शोन पदक जित्यो 46 देखी 50 केजी ताउल सम्हको पूरुस स्पाइरिंग मा गंडगी प्रदेश ले शोन पदक जित्यो गंडगी प्रदेश का लागी खगेंद्र घर्ती मगर ले शोन दिलाई धामीले रजद पदक माची तबुजाय भने नेपाल आर्मिका पुड़ बहादूर मघर र लूम्मिली का संतोस बुडा मघर ले काश्यो पदक पाई एक काउन देखी पसपन केजी ताउल समवको पुरुस स्पाईरिंग मा बागमती का विक्सन वाईवाले शोन र नेपाल आर्मिका प्रेम कुमार मघर ले रजद पदक जिते पुरुसकेई चपन देखी साथी केजी ताउल समोको स्पायरिंग मा बागमतिकेई अनिल तामांगल शोन पदक जिते भने गण्णगी का प्रब्वीड बुडा मगर दे रजत पदक प्राप्त गरे ब्रीहत राष्टे खेलकुत को चोथो दिन को समाप्ती मा पदक तालिकामा बिवाके चोली हरुखो बर्चस्चोने रहियो बिवाके चोली नेपाल आर्मी ले एके दिन 23 शोर्ण जिते पदक तालिकामा फ्राक किलो दिरी बनाए नेपाल आर्मी चोवालिस शोर्ण 31 कास्यर 24 रजत गरी कूल उनाइन सय पदक सहित तालिकाको सिर्षे स्तान मा वहे को चो तेसे गरी नेपाल पुलिस ले भने पदक तालिकामा सुधार गरदे दोस्रोई स्तान मा उकलन सफल भयो नेपाल पुलिस ले 19 शोर्ण 12 कास्यर 28 रजत सहित कूल उनाइन पचास पदक प्राप्त गरेको सभने एपीएफ 14 शोर्ण सहित तेसरोई स्तान मा उकलियेको चो अब मौसम संबन्दी जानकारी देशको पाहाडी भुबाग मा आजराती आमसिक बदली रही बांकी भुबाग मा मौसम सामने तया सफा रहनी मौसम पूर्वा अनुमान महा साखाली चना आएको साथ काटमन मा आजराती कनियोन तमताक्रम 14 शोर्ण था भुली दियूंसको अधिक तमताक्रम 26 रा 28 रिचल सेच बिच्र हनी अनुमान गरियेको साथ अब मौसम संबन्दी थभ विबरन समाचार बुलेचिन को अंते मां प्रमुक समाचार फिर एक पटक कार्तिक अठारा गते देखी मात्रे राजनेतिक गल्रा उमेद्वार ले आमसभाज